Hello guys, you are watching serialsiyapaa. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और फेसबुक पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। आज रात के एपिसोड में दिखाया जाएगा कि मनीष कहेंगे अभीरा से कि हमें टाइम तो दो तुम वेडिंग रिचुअल्स पूरे करने के लिए। वो कहेगा कि मेरी बेटी को मैं बस खुश देखना चाहता हूँ, जो कि वो है। अभीरा यहाँ पर मनीष को फॉलो करने के लिए कहती है रिचुअल्स और स्वर्णा शॉक हो जाती है। तभी रूही डिसाइड करती है कि वो अरमान से शादी करेगी और वो वेट करेगी जब तक अरमान उसे मिलने नहीं आता। अरमान यहाँ विद्या से कहता है कि आप मुझे सपोर्ट कीजिए, लेकिन विद्या उसे इग्नोर करती है। कावेरी रिचुअल परफॉर्म करती है विद्या के बिहाफ पर। वो अरमान से कहती है कि तुम उसे थोड़ा समय दो। कावेरी यहाँ पर पोदार से कहती है कि तुम सब रेडी हो जाओ और शादी के मंडप में पहुंचो। अरमान अपसेट है। माधव यहाँ पर अरमान से कहता है कि बेटा तुम सिर्फ अपनी शादी पर फोकस करो। वो डिसाइड करता है कि वो अरमान के लिए विद्या से बात करेगा। संजय कावेरी से कहता है कि क्या आप अभीरा से हार गई हैं? कावेरी कहती है कि मैं कल की तैयारी कर रही हूँ। वो एक्सपेक्ट करती है कुछ और, जिसकी वजह से अभीरा हार जाएगी। रूही यहाँ मंदिर में पहुँचती है। मनीषा और मनोज शंभू से कहते हैं कि तुम भी मंदिर चलो। रोहित यहाँ पर रूही के बारे में सोचता है कि वो कहाँ गई। रूही मैसेज करती है रोहित को कि मैं वेन्यू डायरेक्टली पहुँच जाऊँगी। रोहित सोचता है कि शायद वो मेरे से अपने आप को दूर रखना चाह रही है। माधव कहती है, माधव कहते हैं यहाँ पर विद्या से कि चलो हमारे बेटे की शादी है, तुम तैयार हो जाओ। वो विद्या से कहते हैं कि तुम्हें नफरत नहीं करनी है, तुम्हें हटाना है ये सब कुछ। माधव क्वेश्चन करते हैं अरमान से विद्या के रिलेशनशिप के बारे में। विद्या कहती है कि अरमान ने मुझे सौतेली माँ ही माना है, तभी तो उसने मेरे ऊपर अभीरा को चूज़ किया। माधव कहते हैं कि विद्या इस समय अरमान को तुम्हारे सपोर्ट की ज़रूरत है। विद्या कहती है कि अरमान अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती करने जा रहा है, मैं इस शादी का हिस्सा नहीं बनूंगी। माधव इंसिस्ट करता है विद्या को। विद्या माधव से कहती है कि आप जाने से पहले दरवाज़ा बंद कर दीजिए और माधव विद्या को अकेला छोड़ देता है। रूही यहाँ पर कहती है कि आज तो भगवान भी मुझे अरमान से शादी करने से नहीं रोक सकते। वो सारे अरेंजमेंट्स करती है। अभीरा अरमान का इंतज़ार करती है। पोदार्स यहाँ पर बारात लाते हैं। अभीरा अरमान डांस करते हैं। मनीष डिसाइड करते हैं कि वो अरमान के सारे रस्मों को निभाएंगे और अरमान बेचैन होता है। स्वर्णा यहाँ पर वरिड है रूही के बारे में। अभीरा स्वर्णा को thanks कहती है हमेशा उसका ध्यान रखने के लिए, उसका साथ देने के लिए। वह अभीरा को कहती है कि तुम भी अब हमारी फैमिली हो। स्वर्णा अभीरा अरमान को आशीर्वाद देती है। अभीरा इमोशनल हो जाती है। पंडित जी अरमान से कहते हैं आप अपने हाथ धो लीजिए। माधव कहते हैं विद्या से कि यहाँ पर उसने तुम्हारी शादी में आने से मना कर दिया। मनोज कहते हैं कि वो ज़रूर आएंगी, देख लेना अरमान के लिए। विद्या सोचती है अरमान के बारे में। शंभू यहाँ पर अरमान को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करता है। अरमान विद्या का इंतज़ार करता है। विद्या इमोशनल हो जाती है ये सोचकर कि अरमान ने उसे सपोर्ट नहीं किया और वो कंसीडर करती है कि मैं अरमान की सौतेली माँ हूँ और अभीरा वेन्यू पर पहुँच जाती है। यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में। देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि आखिर क्या विद्या सही मौके पर पहुंचेगी अरमान की शादी में और क्या अरमान सही टाइम पर पहुंच पाएगा अभीरा से शादी करने के लिए मंडप में। क्या लगता है कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और फेसबुक पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं।